नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे भारत और चीन के बीच सैन्य गतिरोध को समाप्त करने के लिए सोमवार 14 अगस्त को कोर कमांडर स्तर पर होने वाली 19वीं दौर की वार्ता के बारे में। भारत और चीन के बीच वास्तविक नियंत्रण रेखा LAC से जुड़े विवाद को तीन साल से ज़्यादा समय हो चुका है, लेकिन चीन के अड़ियल रवैये के कारण अभी तक कोई हल नहीं निकला है। दोनों देशों के बीच पैंगोंग झील को लेकर मई 2020 में विवाद ने जन्म ले लिया था, जब चीन ने LAC पर यथास्थिति को आक्रामक तरीके से बदलने का प्रयास किया। 23 अप्रैल को दोनों देशों के बीच 18वें दौर की बातचीत हुई थी। सैन्य वार्ता के 18वें चरण में भारतीय पक्ष ने देपसोंग और डेमचौक में लंबित मुद्दों के समाधान के लिए दबाव बनाया था। भारत और चीन के बीच पूर्वी Ladakh में पिछले तीन साल से चल रहे गतिरोध को लेकर कई दौर की बातचीत हो चुकी है, परंतु अभी तक कुछ मुद्दों पर कोई सार्थक समाधान नहीं निकला है। अब इस सैन्य गतिरोध को खत्म करने के लिए सोमवार 14 अगस्त को पूर्वी Ladakh सेक्टर में Chusul-Moldo में बातचीत होगी। 14 अगस्त को चीनी सैन्य प्रतिनिधियों के साथ वार्ता के लिए भारतीय पक्ष का नेतृत्व Fire and Fury Corps Commander Lieutenant General Rashim Bali करेंगे। विदेश मंत्रालय और ITBP के अधिकारियों के भी चर्चा में भाग लेने की उम्मीद है। वहीं चीनी टीम का नेतृत्व दक्षिण शिनजियांग सैन्य जिले के कमांडर द्वारा किए जाने की उम्मीद है। आशा है कि अन्य बातों के अलावा DBO और CNN junction के मुद्दों पर भी चर्चा होगी। समाचार एजेंसी ANI ने रक्षा सूत्रों के हवाले से बताया कि भारत पूर्वी Ladakh मोर्चे से वापसी के लिए भी दबाव डालेगा। मालूम हो कि भारत और चीन के बीच ये बैठक तब हो रही है जब दोनों देश वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास निर्माण कार्य में तेजी से जुटे हुए हैं। सूत्रों के अनुसार भारत विवाद को शांतिपूर्ण तरीके से हल करना चाहता है, मगर पड़ोसी देश चीन ने अपने लगभग पचास हज़ार सैनिकों की तैनाती LAC पर कर रखी है।
स्वाभाविक है, भारत ने भी अपनी सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए पचास हज़ार से अधिक सैनिकों को तैनात कर दिया है। गौर हो कि 18वें दौर की सैन्य वार्ता के बाद चीन के रक्षा मंत्रालय ने कहा था कि चीन और भारत दोनों ही क्षेत्र में शांति और स्थिरता बनाए रखने पर सहमत हुए हैं। बता दें कि टकराव से बचने और मुद्दों को शांतिपूर्ण तरीके से हल करने के लिए कई टकराव बिंदुओं से दोनों देशों की सेनाएं पीछे हट गई हैं और नए स्थानों पर चली गई हैं। पिछले महीने विदेश मंत्रालय ने कहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने गत वर्ष G-20 के Bali शिखर सम्मेलन में एक रात्रि भोज के दौरान द्विपक्षीय संबंध स्थिर करने की ज़रूरत को रेखांकित किया था। बता दें कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एनएसए अजित डोभाल ने पाँच देशों ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका के समूह ब्रिक्स की जोहानिसबर्ग में 24 जुलाई को हुई एक बैठक से इतर शीर्ष चीनी राजनयिक वांग यी से मुलाकात की थी। अपने बयान में उक्त बैठक के बारे में जानकारी देते हुए विदेश मंत्रालय ने कहा था कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार डोभाल ने ये जानकारी दी थी कि 2020 से भारत चीन सीमा के पश्चिम क्षेत्र में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर जो स्थिति है उससे सामरिक विश्वास कम हो गया है तथा संबंध कमज़ोर हुए हैं। पेंगोंग झील क्षेत्र में एक हिंसक झड़प के बाद पूर्वी Ladakh सीमा पर 5 मई 2020 को गतिरोध पैदा हुआ था। Galwan घाटी में जून 2020 में हुई झड़प के बाद दोनों देशों के संबंध और भी प्रभावित हुए थे। सामरिक दृष्टि से दोनों सेनाओं ने महत्वपूर्ण तैनातियां कर रखी हैं। दोनों पक्ष सीधे युद्ध से बचते रहे हैं। चीन कहता कुछ है, करता कुछ है, इसीलिए भारतीय सेना सतत चौकस है। जैसा कि सर्वविदित है कि भारत ने दिसंबर 2022 में Arunachal Pradesh के तवांग के समीप यांगत्से में चीनी सेना के दुस्साहस को करारा जवाब दिया था। 15 जून 2020 को पूर्वी Ladakh की Galwan घाटी में चीनी सैनिकों के साथ हुई खूनी झड़प को भारत ने चीन की पूर्व निर्धारित और योजनाबद्ध कार्रवाई बताया था। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।